इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि बेंजीन में और्थो मेटा और पैरा पोजिशन कौन सी होती है तो पहले समझ लेते हैं कि मीनिंग क्या है यह हमारे वर्ल्ड हैं ग्रीक यह ग्रीक भाषा के वर्ड हैं ग्रीक लेंग्वेज के वर्ड है और्थो मतलब हम देख परेक्टिस का मतलब होता है, मेटा का अगर मतलब देखें तो इसके बाद आ रहा है तो इससे बोलते हैं, आफटर, और पैरा का मतलब होता है, सिमिलर, माल लीजी ये, बेंजीन दिंग में कोई ग्रूप लगा हुआ है, कुछ इस तरीके से, ये हमारी बेंजीन दिंग हो और ये जो दो पोजिशन है, ये कहलाती है, मेटा, यानि स्ट्रेट के बाद आगया, आफटर, तो ये आगए मेटा, और आफटर के बाद ये इस ग्रूप की तरीके से ही ये वाली पोजिशन है, तो इस पोजिशन को हम लोग कहते हैं, इंग्लिश में कहेंगे, सिमिलर, औ ग्रीक वर्ड में इसे कहा जाता है पैरा तो और्थो मेटा पैरा ये position कहलाती है simple सी गृट की पड़ोस वही डो पोजीशन और तो कहलाओंगी बीच वाली डो पोजीशन मेटा कहलाओंगी और ये वाली पोजीशन कहलाओंगी पैरा